इटावा कोट में पेशी पर आया मुलजिम पुलिस अभी रक्षा से फरार हो गया मुलजिम के फरार होने की सूचना पर इटावा के संजय कुमार वर्मा कछेरी परिसर पहुँचे बताया जा रहा है कि इटावा के भरतना थाना शेत्र का मुल्जिम अजय और फुबड़े जनवरी मा से महोला जेल में बंद था उसे पेशी पर लाया गया था और उसने दो पहर करीब दो बजे पुलिस को चक्मा दे कर फरार हो गया संजय कुमार वर्मा ने बताया कि फरार मुल्जिम की गिरफतारी के लिए तीन टीमों का गठन किया गया है जिसमें एसो सिविल लाइन्स, एसो भरतना और एसो जी सर्विलन्स शामिल है वाई एसेसपी ने मुल्जिम को अभी रक्षा में ले जाने वाले सिपाहियों को निलंबित कर दिया है थाना सिविल लाइन्स शित के चहरी में डिड़ दो बजे के आसपास पेशी के अदारवान एक मुल्जिम जो चार्सव ताउन तिन स्वस्थी 411 का मुल्जिम था और 2011 का अभीयोग था ये और वारंट में गिर्प्तार हुआ था जनवरी 2024 से वारंट में गिर्प्तार होने के बाद थाना भरतना कश्बे का अनिभासी था अजय उर्फ बड़े नाम था उसका और वो आज पेशी के दौरान कोर्ट से जो है चला गया है और फुलिस की तीन टीमे बनी है उसको पकड़ने के लिए उसमें आरक्षियों की किलाब जो उनकी ड्यूटी थी उनकी किलाब कारवाई भी की जा रही है साथी शाथ इसमें जो तीन टीए बनी है सुजी सर्विलांस की और इंस्पेटर सिवेलाइन्स की तथा इंस्पेटर भरतना की तीन टीए में लगाएगी है पकड़ने के लिए साथी साथ एस्पेसिटी और सिवेलाइन्स की तथ में ये सुनिशित की जा रहा है कि इसकी सीगर की प्यारी करके विधी कारवाई इसके खिलाब सक्से सकते है